Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Today we are going to study about blood vessels. Blood vessels are like highways on which your blood move. हमारी जो हाईवेज होती हैं उनके ऊपर गाड़ियाँ चलती हैं और हमारी बॉडी के अंदर जो ब्लड वेजल्स हैं उस वो जो हाईवेज हैं उनमें क्या चलता है, क्या मूव करता है, ब्लड। ठीक है जी। ब्लड जो है हमारी बॉडी में हमेशा ब्लड वेजल्स में रहता है। ऐसे सिस्टम को कहते हैं क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम। और कुछ ऑर्गेनिज्म में जैसे इंसेक्ट्स, उनकी बॉडी में क्या होता है कि ब्लड खुली जगहों पे फिरता फिरता रहता है, मूव करता है। So that is called open circulatory system. This is the diagram of close circulatory system. You can see this is heart. Heart से जितना भी ब्लड निकल रहा है वो जा रहा है आर्टरी में, आर्टरी से जितना भी ब्लड निकल रहा है वो कैपिलरी में, और कैपिलरी से फिर वेन्स में, और वेन से दोबारा हार्ट में। ठीक है जी। हमारी बॉडी में यानी जिन ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम होता है उनमें कभी भी ब्लड टिश्यू सेल्स के बीच में खुला नहीं फिर रहा होता, हमेशा बंद रास्तों में फिर रहा होता है, क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम। ठीक है जी। लेकिन इंसेक्ट्स वगैरह में क्या होता है, हार्ट होता है, उसके आगे ब्लड वेजल्स होती हैं और फिर वो खुल जाती हैं। ठीक है जी। ओपन स्पेसेस में सारा ब्लड चला जाता है और स्लोली वो हार्ट की तरफ वापस आता है। ठीक है। So open circulatory system is that circulatory system in which blood flows in open spaces. Closed circulatory system is that circulatory system in which blood flows in blood vessels, always confined in blood vessels. Uh, open circulatory system is slow, has less pressure and less efficient. Closed circulatory system is fast, blood flow is fast, blood has high pressure and it is very efficient as compared to this one. ठीक है जी। Now we come towards artery, capillaries and veins. Heart से जब ब्लड निकलता है तो सबसे पहले वो जिन पाइप्स में जाता है they are called arteries. Arteries क्या हैं? Arteries are the blood vessels which take blood away from the heart. A से याद रखें, ए से अवे, ए से आर्टरी। आर्टरी क्या कर रही है? They are taking blood away from the heart. अब ये जो डायग्राम है ये क्या शो कर रही है? ये इस पाइप को लंबाई के रुख में शो कर रही है। इसको कट, अगर हम इसी पाइप को कट करें तो हमें ये ऐसे नज़र आएगा। ठीक है जी, कि इसकी तीन लेयर्स हैं, आउटर लेयर, इनर लेयर और दरमियान में मसल्स। ठीक है जी। अब आप देखें कि ये पाइप नैरो सा है और इसकी जो वॉल है वो काफ़ी थिक है। थिक क्यों है? क्योंकि इसमें मसल्स ज़्यादा हैं। मसल्स और इलास्टिक टिश्यू ज़्यादा होता है आर्टरी में, इसलिए आर्टरीज हमेशा कॉन्ट्रैक्टेड रहती हैं। इसमें ब्लड आसानी से नहीं गुजर सकता जब तक वो प्रेशर के साथ ना आए। प्रेशर कहाँ से आएगा? हार्ट से। हार्ट से जब ब्लड निकलता है तो प्रेशर के साथ निकलता है। ये प्रेशर के साथ हार्ट जब का ब्लड जब आर्टरीज में गुजरता है तो वो आर्टरी की वॉल को धक्का देता है बाहर की तरफ, ठीक है जी। और आर्टरी की वॉल फ्लेक्सिबल है। हम तो अब घरों में जो पाइप पानी के या देखते हैं वो फ्लेक्सिबल नहीं होते अमूमन, वो अगर प्लास्टिक के रबर के हों तब तो फ्लेक्सिबल हो सकते हैं, लेकिन बाकी जो जितने पाइप हम घरों में यूज़ करते हैं वो सारे फ्लेक्सिबल नहीं होते। लेकिन अल्लाह ताला ने हमारी बॉडी में जो पाइप बनाए हैं वो फ्लेक्सिबल हैं। सो आर्टरी फैलती है और फिर अपनी जगह पे वापस आती है। इस तरह एक थम्पिंग साउंड प्रोड्यूस होती है कि वो फैली फिर अपनी जगह पे वापस आई। That is called pulse. Pulse क्या है? It is defined here. The thick muscular walls of artery stretch when heart pushes blood into it. This stretching and thumping back produces pulse. ठीक है जी। जब आर्टरीज में ब्लड गुजरता है, जितनी दफ़ा हार्ट बीट करता है आर्टरीज में से ब्लड गुजरता है, आर्टरीज में से जितनी दफ़ा ब्लड गुजरता है तो वो फैलती है और फिर अपनी जगह पे वापस आती है। जब अपनी जगह पे वापस आती है तो थप की हल्की सी एक आवाज़ आती है, इसको कहते हैं पल्स। क्या आपको अपनी पल्स चेक करना आती है? Have you ever check your pulse? अगर नहीं तो फिर आप सीखेंगे इस चैप्टर में कि कैसे चेक करते हैं। अगर आती है तो वेरी गुड। अच्छा, अब ये आर्टरीज जो हैं जो कि ब्लड लेके अब हार्ट से कैसा ब्लड बॉडी की तरफ आ रहा है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड, इसलिए ये जो कलर यहाँ पे शो किया गया है ये रेड कलर का शो किया गया है। ये हम नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे कि सारी आर्टरीज में ऑक्सीजनेटेड ब्लड नहीं होता, but most of the arteries of the body are containing oxygenated blood. Artery की जो फर्दर ब्रांचेज होती हैं उनको कहते हैं आर्टीरियोल्स। आर्टीरियोल्स ज़रा पतली होती हैं इनकी वॉल, और फिर ये फर्दर ब्रांच होते होते बहुत सारी ब्रांचेज बनाती हैं, बहुत बारीक हो जाती हैं, और बहुत बारीक जब ब्लड वेसल्स बन जाती हैं then they are called capillaries. Capillaries क्या हैं? Capillaries are the next type of blood vessels which are very narrow and very small. Capillaries बहुत बारीक होती हैं और बहुत छोटी होती हैं, और इतनी थोड़ी इनमें जगह होती है कि ब्लड सेल्स को लाइन बना के गुजरना पड़ता है। पिछला जो टॉपिक था ब्लड वाला, उसमें मैंने आपको एक स्लाइड जो बनी हुई थी उसमें शो किया था कि art capillaries are very narrow and blood cells are moving in a line. एक वक्त में एक ब्लड सेल गुजर सकता है, और इर्द गिर्द क्या होते हैं? टिश्यू सेल्स होते हैं। ठीक है जी। अब ये जो कैपिलरी की वॉल भी बहुत पतली, सिर्फ एक सेल, देखें ये सिर्फ एक सेल है, यहाँ पे बहुत सारे सेल्स की लेयर है, यहाँ पे भी कई सेल्स हैं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक सेल की लेयर है। तो ये एक सेल की लेयर जो है इसमें से आसानी से डिफ्यूजन हो जाती है। और क्या चीज़ें टिश्यू सेल्स, अब कैपिलरी के सारी तरफ, लेकिन डायग्राम में एक तरफ शो की है, कैपिलरीज के सारी तरफ, इधर भी इधर भी इधर भी, हर तरफ टिश्यू सेल्स होते हैं। अब ये जो टिश्यू सेल्स हैं ये क्या लेते हैं ब्लड से? They take oxygen and nutrients and what they give, they give waste products. ठीक है जी। सो कैपिलरीज क्या हैं? Capillaries are very narrow and thin walled blood vessels which are responsible for exchange of blood. Arteries क्या कर रही थी? टेक अवे ब्लड। ये ब्लड लेके जा रही थी हार्ट से दूर, कैपिलरी क्या कर रही हैं? एक्सचेंज कर रही हैं। क्या एक्सचेंज कर रही हैं? कुछ दे रही हैं, कुछ ले रही हैं। क्या दे रही हैं capillaries? Capillaries are giving oxygen and nutrients to the tissues and taking waste products from the tissues. अब ये जनरल बॉडी में इस तरह हो रहा है, बाकी जगहों पे कैपिलरीज थोड़ा मुख्तलिफ काम भी, लंग्स की कैपिलरीज थोड़ा मुख्तलिफ काम कर रही हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम की थोड़ा मुख्तलिफ काम कर रही हैं, लेकिन जनरल जो बॉडी टिश्यूज़ हैं उसमें, लेकिन हर एक्सचेंज कहीं भी ब्लड से कोई भी चीज़ अंदर उसमें जाएगी या उससे बाहर आएगी, that is that can only take place in the capillaries. Capillaries are the exchange vessels. ठीक है जी, इसके अलावा और कोई एक्सचेंज वेसल्स नहीं है बॉडी में। अब कैपिलरीज ज्वाइन करती हैं and they join to form the small veins. The small veins are called venules. Venules are the small veins और छोटी छोटी वेन्स मिलके फिर क्या करती हैं, दे मेक बिग वेन्स। अब जो बिग वेन्स हैं वो कैसी होती हैं? बिग वेन्स अगर आर्टरी के मुकाबले में देखें, if we look as compare to artery, क्या नज़र आ रहा है आपको? This is artery, big artery, this is big vein. इसके बीच की खाली जगह छोटी है, इसकी बीच की खाली जगह स्पेस बड़ी है। ठीक है जी, इसकी क्यों छोटी? क्योंकि इसके अंदर मसल्स ही ज़्यादा हैं। वॉल बाहर से देखें तो शायद दोनों एक जितने हैं, लेकिन अंदर से इसका वर्किंग स्पेस कम है क्योंकि इसके अंदर मसल्स ज़्यादा हैं, इलास्टिक टिश्यू ज़्यादा है। इसमें मसल्स भी कम है, इलास्टिक टिश्यू भी कम है। ये खुली सा खुला सा पाइप है। इधर पीछे से प्रेशर आ रहा है, कौन प्रेशर दे रहा है? हार्ट। इसके पीछे कोई हार्ट नहीं है। इसको ब्लड कहाँ से मिल रहा है? इसको ब्लड मिल रहा है कैपिलरीज से। कैपिलरीज में ब्लड स्लो हो जाता है, प्रेशर बहुत कम हो जाता है। तो ये आर्टरी में जो ब्लड आ रहा है वो हाई स्पीड हाई प्रेशर के साथ है। कौन high speed high pressure provide कर रहा है? हार्ट। कैपिलरी में जब ब्लड गया स्लो हो गया, प्रेशर भी कम हो गया। अब ये स्लो प्रेशर और स्लो स्पीड वाला ब्लड किधर आया? वेन्स में। वेन अगर पतली होगी तो उसमें से ब्लड गुजरेगा ही नहीं। वेन खुला सा रास्ता चाहिए जिसमें से ब्लड गुजर सके। ठीक है जी। And there is no pulse. Artery में पल्स प्रोड्यूस हो रही थी, प्रेशर के साथ जब भी ब्लड आता था आर्टरी फैलती थी, फिर अपनी जगह पे वापस आती थी, थम्पिंग साउंड प्रोड्यूस होती थी। There is no pulse in vein because blood is moving without any high pressure and there is no stretching and thumping back like here. ठीक है जी। आर्टरी में जैसे पल्स प्रोड्यूस हुई, वेन में पल्स, पल्स नहीं प्रोड्यूस होती। वेन में क्या होता है? वेन में वैल्व्स होते हैं। वैल्व्स हम अगले टॉपिक हार्ट में डिस्कस करेंगे कि वैल्व्स क्या होते हैं। Valves are flaps of tissue जो ब्लड को एक ही तरफ जाने देते हैं, हमेशा इधर से इधर ही जाएगा ब्लड। ऐसा नहीं होगा कि वेन में ब्लड इस तरफ जाए। वो क्या रोकेगा? दरवाजे हैं जो एक ही तरफ जाने देते हैं, एक ही रास्ता है जाने का, one way flow of traffic है, एक ही तरफ जाएगी। ठीक है जी। तो सो Veins are the blood vessels which take blood towards heart. Artery के लिए को हमने कैसे डिफाइन किया था? Artery are the blood vessel which take blood away from heart, veins are the blood vessels which take blood towards heart. Heart की तरफ जितनी भी वेन्स हैं वो ब्लड को लेके जा रही हैं हार्ट की तरफ। ज़्यादातर बॉडी की जो वेन्स हैं उनमें ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, इसलिए जो कलर यहाँ पे मेंशन हुआ है आर्टरी की साइड पे ब्राइट रेड और यहाँ पे डल सा, एक्चुअली ब्लड का कलर चेंज होता है। अब जब ब्लड ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है तो ब्राइट रेड हो जाता है और जब ब्लड ऑक्सीजन के बगैर होता है तो फिर वो डल हो जाता है। कुछ बुक्स में इसको ब्लू से शो किया गया है, कुछ बुक्स में इसको डल रेड से शो किया गया है, कुछ में इस तरह, but the basic concept is कि वो ब्राइट रेड नहीं रहता। सो टिश्यूज़, बॉडी के टिश्यूज़ में से जब ब्लड वापस आता है टूवर्ड्स हार्ट तो वो आ, उसमें लेस ऑक्सीजन होता है, इसलिए ऐसा कलर शो किया गया। But it is not always the case. Lungs में इससे उलट होता है। ये बात हम नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे, ठीक है जी। तो this is about arteries, capillaries and veins. Veins में क्या है ख़ास बात, they have got the valves. अच्छा जी, then there is an hands on activity. बहुत सिंपल है कि अगर आप मिरर के सामने खड़े हों और अपने आई चीक्स के ऊपर थोड़ा सा हाथ रख के ज़रा सा नीचे की तरफ पुल करें तो आपको अपनी आईज़ में बहुत सारी ब्लड वेजल्स नज़र आएंगी, ठीक है जी। बाज़ औक़ात जब आँख में कभी कोई तकलीफ़ हो तो ये और ज़्यादा, या नींद आ रही हो, आंखें जब रेड हो रही हैं तो ये ब्लड वेजल्स और ज़्यादा प्रोमिनेंट होती हैं, लेकिन ऑल the time ये होती हैं मौजूद, किसी टाइम लेस प्रोमिनेंट होती हैं, किसी टाइम ज़्यादा प्रोमिनेंट होती हैं। So you can directly observe blood vessels in your body. कुछ लोगों के हाथों पे, बुज़ुर्गों के ख़ास तौर पे आपने देखा होगा कि ब्लड वेजल्स बड़ी प्रॉपर सी नज़र आ रही होती हैं ऊपर से करके। सोचें वो क्या हैं, क्या वो आर्टरी हैं, कैपिलरी हैं या वेन है, ठीक है जी। और जो then there is a box, do you know your blood vessels are very long. If all your blood vessels are laid end to end, they would stretch around earth more than twice. आप इस कदर अजीम हैं, देखें अगर आपकी सारी ब्लड वेजल्स को एक के बाद एक सीधा करके रखा जाए तो हमारी बॉडी के अंदर इतनी लंबी ब्लड वेजल्स हैं, सारी आर्टरीज, कैपिलरीज और वेन्स, अगर इनको एंड टू एंड जोड़ के रखा जाए तो अर्थ के अराउंड दो चक्कर पूरे लग जाएंगे। सुबहान अल्लाह, अल्लाह की कुदरत है कि हम इतने छोटे से हैं अर्थ के मुकाबले में, लेकिन हमारी बॉडी के अंदर इतने बड़े ब्लड वेसल्स की लेंथ मौजूद है। और वैसे फॉर वन इन्फॉर्मेशन कि आर्टरी बहुत ज़्यादा लंबी नहीं है, वेन्स बहुत ज़्यादा लंबी नहीं है, सबसे ज़्यादा लंबी जो है हमारी बॉडी में कैपिलरीज हैं, अगर सारी कैपिलरीज की लेंथ को देखा जाए, क्योंकि वो बहुत बारीक है, माइक्रोस्कोपिक है, वो नज़र भी नहीं आती, तो इसलिए जो है ना आ, That is why we are unable to understand कि वो कैसे हैं, लेकिन ये साइंटिफिकली स्टडी किया गया है कि ऐसा होता है। The next point is blood sample is taken from veins. आप में से कभी किसी का ब्लड टेस्ट हुआ है जो आपके बाजू में से अमूमन बाजू के ऊपर वाले हिस्से में एल्बो से ऊपर एक बैंड सा बांधते हैं, टूर्निकेट उसे कहते हैं, और फिर आपके एल्बो की जो बीच वाली जगह है वहाँ पर से ब्लड निकालते हैं सिरिंज में और फिर कोई टेस्ट करते हैं। अगर आपने अपना कोई ब्लड टेस्ट कराया हो या कभी किसी का ब्लड टेस्ट होते देखा हो, जब भी ब्लड टेस्ट के लिए ब्लड लिया जाता है या जब भी ड्रिप लगाई जाती है या कुछ टीके होते हैं जो वेन में ज़्यादा डायरेक्टली लगाने होते हैं, आईवी इंट्रावीनस इंजेक्शन उन्हें कहते हैं, तो वो ऐसे सारे काम किस में होते हैं? वेन्स में। क्यों? वेन लार्ज होती है, उसकी वॉल भी थिन होती है और उसमें ब्लड फ्लो स्लो होता है, ठीक है जी। और इसके अलावा एक और बात कि जो वेन्स हैं वो अमूमन सरफेस पे होती हैं, जो हमें नज़र आती है। अभी मैंने आपको कहा कि जो अगर आप बुज़ुर्गों के बाजू या हाथ पे देखें, या ज़रूरी नहीं बुज़ुर्ग, बहुत से लोगों के बच्चों में अमूमन नहीं नज़र आती, लेकिन बड़ों की अक्सर नज़र आती हैं। बालों के बहुत स्ट्रॉन्ग हैंड्स और आर्म्स होते हैं और उनकी ब्लड वेजल्स ऊपर नज़र आ रही होती हैं। वो जो ऊपर नज़र आ रही होती हैं ब्लड वेजल्स, वो हमेशा वेन्स होती हैं। आर्टरी कभी भी सरफेस पे नहीं होती, आर्टरी हमेशा बॉडी के अंदर डीप होती है, ठीक है जी। इसलिए ब्लड सैंपल ऐसे पाइप से लेना होता है, वेजल्स को पाइप्स भी कह सकते हैं। ये ब्लड वेजल्स हैं, ब्लड पाइप्स हैं, ब्लड ट्यूब्स हैं, आर्टरी, कैपिलरी, वेन। Vein capillary तो इतनी बारीक है, उसमें तो हम सुराख कर ही नहीं सकते, वो तो कट ही जाएगी, वो तो जितनी सुई की टिप है ना उतनी बारीक है, जो नीडल बिल्कुल टिप माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर है ना। आर्टरीज बड़ी हैं लेकिन वो उनकी वॉल बहुत थिक है, उनमें ब्लड फ्लो बहुत फास्ट है, प्रेशर ज़्यादा है, अगर आर्टरी डैमेज हो जाएगी तो उसमें से बहुत ब्लड ज़ाया हो जाएगा। इसलिए आम मेडिकल पर्पसेस के लिए चाहे टीका लगाना हो, आईवी इंजेक्शन, चाहे ड्रिप लगानी हो, चाहे ब्लड सैंपल लेना हो, हमेशा वेन को यूज़ किया जाता है, क्योंकि एक तो वो बड़ी होती हैं, सरफेस पे होती हैं, उनकी वॉल पतली होती है, उनमें ब्लड फ्लो और प्रेशर।